निश्चित रूप से इस विभाग के लोग शरद पवार साहब के विचारों के साथ और उनके काम करने की शैली के साथ में, इसलिए हमको इस बार भी विश्वास है कि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के साथ में अनुशक्ति नगर विभाग की जनता खड़े रहने की काम का खड़े रहने का काम करेगी और अनुशक्ति नगर में राष्ट्रवादी कांग्रेस कहीं ना कहीं विकास की गंगा बहाने का काम भी करेगी।
नमस्कार, आप सभी दर्शकों का CEN NEWS चैनल में स्वागत है। इस वक्त मौजूद है Mumbai के अणुशक्ति नगर विधानसभा में। हमारे साथ एक कर्मठ और निष्ठावान एक ऐसे शरद पवार जी के कार्यकर्ता हैं राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी से, उनसे चर्चा करेंगे Nilesh Bhosale जी, एडवोकेट Nilesh Bhosale. Nilesh Bhosale जी शरद पवार जी के साथ उस वक्त खड़े थे जब कई नेता और विधायक पार्टी को छोड़कर बीजेपी के साथ चले गए और बीजेपी के साथ गठबंधन बना के सरकार बनाया, लेकिन फिर भी Nilesh Bhosale जी शरद पवार जी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े रहे। आज Mumbai में इन दिनों विधानसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियां तैयारियों में लग गई है और अणुशक्ति नगर विधानसभा से शरद पवार जी के, के माध्यम से जो राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी है शरद पवार जी की, उसमें से Nilesh Bhosale जी को अणुशक्ति नगर विधानसभा से उम्मीदवारी मिल सकती है, क्योंकि कई नेताओं ने इन्हें ये भी कह दिया है कि आप तैयारी में लग जाइए और कार्यकर्ताओं में काफ़ी जोश है और उत्साह है और आने वाले इन विधानसभा चुनाव में Nilesh Bhosale जी को काफ़ी लोग चाह रहे हैं कि इनको टिकट मिले और यहाँ से वो खड़े रहे। Nilesh Bhosale जी क्या कहेंगे? सबसे पहले तो आपको बधाई हो, क्योंकि पार्टी की तरफ से आपके लिए एक पॉजिटिव मैसेज आया है, क्या करना चाहिए?
नमस्कार सभी दर्शकों को। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यहाँ से पिछले तीन तीन समय से इलेक्शन लड़ती आ रही है, 2009, 2014, 2019, और तीनों ही समय में दो बार हम लोग पार्टी के नाम से यहाँ पे जीते, तीसरे समय भी हम लोग सिर्फ 1000 वोट से हारे हैं। निश्चित रूप से इस विभाग के लोग शरद पवार साहब के विचारों के साथ और उनके काम करने की शैली के साथ में, इसलिए हमको इस बार भी विश्वास है कि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के साथ में अनुशक्ति नगर विभाग की जनता खड़े रहने की काम का खड़े रहने का काम करेगी और अनुशक्ति नगर में राष्ट्रवादी कांग्रेस कहीं ना कहीं विकास की गंगा बहाने का काम भी करेगी।
अच्छा, अभी का जो माहौल है, ऐसा कहा जा रहा है कि नवाब मलिक जी शायद निर्दलीय खड़ा हो सकते हैं या तो अजीत पवार जी के गठ से उनको टिकट मिल सकता है, तो कितना चैलेंज है, क्योंकि तुकाराम काते पहले यहाँ पर विधायक थे, शायद वो शिंदे गुट में जा सकते हैं, उन, उनके तरफ से उनको टिकट मिल सकता है या किसी और को मिल सकता है। लेकिन राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का Mumbai में एक ही विधायक विधानसभा है अणुशक्ति नगर, जहाँ पर राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी अपना पद और अपना विधानसभा नहीं छोड़ेगी।
सही कहा आपने, पूरे Mumbai में सिर्फ हम लोग एक ही राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का विधायक हम लोगों ने जिता के देने का काम किया था और वो अनुशक्ति नगर से था, इसलिए हम लोग किसी भी हालत में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी अनुशक्ति नगर विधानसभा नहीं छोड़ेगी। हम ये नहीं जानते कि आने वाले समय में हमारे विरोध में या हमारे पार्टी के अगेंस्ट में शिवसेना शिंदे गट से कोई कैंडिडेट आएगा या नवाब मलिक जी अपक्ष में लड़ने का काम करेंगे, लेकिन राष्ट्रवादी पूरी तरीके से संगठन के साथ में कमर कस के तैयार है और आने वाले समय में भी शरद पवार साहब के नेतृत्व में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का जो गठन हुआ है उसी का विधायक यहाँ से जिता के देने का काम हम लोग अनुशक्ति नगर के माध्यम से करेंगे।
अच्छा, कार्यकर्ताओं से हमने मिला, उनका कहना है कि Nilesh Bhosale जी को अगर टिकट मिलेगा तो काफ़ी कार्यकर्ताओं कार्यकर्ता ज़मीनी स्तर पर उतर कर काम करेंगे। तो आपकी तैयारी किस तरह की, क्योंकि अब चुनाव सर पर है, दो महीने के बाद अब आपको चुनावी मैदान में उतरना है।
देखिए, लगभग हम लोग को पार्टी में आके बारह साल हो गए। मेरे फैमिली का भी बैकग्राउंड यहाँ पे सामाजिक कार्य में रहा रह चुका है, तो निश्चित रूप से अनुशक्ति नगर विधानसभा की छोटी छोटी समस्याओं को लेकर हम लोग जानकारी रखते हैं और लोगों के साथ में संपर्क रहने के कारण निश्चित रूप से कार्यकर्ताओं को भी कहीं ना कहीं एक चीज़ का विश्वास है कि यदि पार्टी हमको संधि देती है तो निश्चित रूप से इस संधि का हम लोग कहीं ना कहीं सोना करने का काम कर सकते हैं। और जिस प्रकार से आपने देखा होगा कि अनुशक्ति नगर में ज़्यादा से ज़्यादा झुग्गी झोपड़ी वाला एरिया एरिया है, वैसे ही चीता कैंप जैसे एक मुस्लिम समाज की बहुत बड़ी लोक लोक बस्ती यहाँ पे है। और साथ ही साथ में अगर आप लोगों ने ध्यान से देखा होगा तो Tata power company, H P C L, B P C L, R C F, B A R C, T I F R, navy naval colony, ऐसे प्रमुख यूनिट्स जो केंद्र सरकार के हैं वो भी यहाँ पे है। तो निश्चित रूप से मिश्र एरिया है। गरीबों के लिए हम लोग को हाउसिंग पॉलिसी जो है, अगर आपने देखा होगा तो कई सालों से लोग झुग्गी झोपड़ियों में रह रहे हैं। अगर पचहत्तर साल आज़ादी के बाद में भी लोगों के जीवन का स्तर बढ़ रहा नहीं है तो उस विषय पे हम लोग पवार साहब के नेतृत्व में यदि हम लोग को यहाँ पे विधायक के तौर पे यहाँ पे कभी चुन के आने का मौका मिलता है तो निश्चित रूप से हाउसिंग पॉलिसी के माध्यम से लोगों को झोपड़ियों से निकाल के पक्के मकान देने का हम लोग काम कर सकते हैं। साथ ही साथ में अगर आपने देखा होगा तो पिछले पंद्रह बीस साल से जो भी विधायक यहाँ पे रहे, गटर, नाला, टॉयलेट और बहुत ज़्यादा हो गया तो पतरे का शेड बना के देना, ये चीज़ें निश्चित रूप से बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है हमारा। लेकिन इस चीज़ों के इन चीज़ों के कारण हमारे जीवन में कोई नया परिवर्तन नहीं हो रहा है। अगर जीवन में परिवर्तन चाहिए तो निश्चित रूप से राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी को आगे आके विजनरी या प्रोडक्टिव काम जिसको हम लोग बोलते हैं, स्कूल बनाना, कॉलेजेस बनाना, हॉस्पिटल्स बनाना, मैटरनिटी हॉस्पिटल्स बनाना। बड़े दुर्दैव के साथ कहना पड़ता है कि भारत के आज़ादी के पचहत्तर साल के बाद में भी अनुशक्ति नगर एकमेव पूरे देश में ऐसा विधानसभा है जहाँ पे एक भी डिग्री कॉलेज नहीं है। हम भी चाहते हैं कि हमारे यहाँ के बच्चे पढ़े लिखे, स्कूल में जाए, कॉलेजेस में जाए, आईटीआई का यहाँ पे निर्माण हो और अच्छी नस्ल यहाँ से देश का नाम ऊंचा करने का यहाँ पे कहीं ना कहीं पे प्रयास करे। इसके लिए हम लोग कटिबद्धता से राष्ट्रवादी के विचार और उनकी आने वाली फ्यूचर जनरेशन्स की प्रगति कैसे हो उस पर ध्यान देने का काम करेंगे।
अच्छा, इसके पहले भी जब अणुशक्ति नगर विधानसभा में चुनाव हुआ है, एनसीपी के पास दो बार रहा है और फिर एक बार शिवसेना के पास रहा है, आगे भी कांग्रेस के पास ऐसे अलग अलग नेता आए, लेकिन सभी बाहर के थे।
कोई कुरला में है तो कोई सीएसटी में रहता था, कोई बीटी में, कोई दादर में, ऐसे ऐसे लोग आके यहाँ पर किस्मत आजमाए और जीते। आप यहाँ पर लोकल हैं और लोकल लोगों पब्लिक की जो समस्या है उसको जानते हैं, उसको समझते भी है। कल भी एक घर गिरा था, सबसे पहला आप ही वहाँ पे पहुँचे थे। तो लोकल होने का कितना फ़ायदा होगा, क्योंकि आप अणुशक्ति नगर विधानसभा के अंतर्गत रहते हैं।
निश्चित रूप में रूप से आपने सही कहा कि 1978 में, 1978 में पहली बार ट्रॉम्बे विधानसभा का गठन हुआ। उसके बाद में 2009 में उसी ट्रॉम्बे विधानसभा का कुछ हिस्सा कट के अनुशक्ति नगर विधानसभा ऐसे नाम से उसको डिमार्केशन किया गया और 2009 में दो हज़ार नौ में अनुशक्ति नगर विधानसभा कहीं ना कहीं बना। इस विभाग में अगर आपने देखा होगा तो 1978 से लेकर 2024 अब तक एक भी लोकल आमदार कोई नहीं हुआ है। उसके कारण हम लोग को एक दुष्परिणाम का हमेशा सामना करना पड़ता है कि यहाँ पे जैसे हमने बोला कि अभी तक हॉस्पिटल्स अच्छे नहीं बने, कॉलेजेस अच्छे नहीं बने, डिग्री कॉलेजेस नहीं है एक भी हमारे यहाँ पे, आईटीआई का सेंटर कोई वासीनाका जैसे प्रमुख एरिया में नहीं बन पड़ा। इसका कारण ये है कि बाहर के लोग आते हैं, जीतते हैं, टॉयलेट, बाद में शेड्स, गटर, नाली, पैसेज, ऐसे छोटे मोटे काम करते हैं और यहाँ से निकल जाते हैं क्योंकि उनको सिर्फ पाँच साल यहाँ पे बिताने होते हैं। यही अगर कोई लोकल चेहरा यहाँ से अगर सामने आता है, हम ये नहीं कहते कि मुझे ही टिकट मिलने वाला, पार्टी का निर्णय, पार्टी कुछ भी निर्णय ले सकती है, लेकिन अगर कोई भी लोकल चेहरा यहाँ से सामने आता है, जीत के आता है और विधानसभा में चला जाता है, तो निश्चित रूप से जो लोकल समस्या है, खुद की समस्या समझ के अपने घर को दुरुस्त करने का काम करेगा। यहाँ पे अच्छे कॉलेजेस हो गए, यहाँ पे अच्छे हॉस्पिटल्स हो गए, मैटरनिटी हॉस्पिटल का एक अच्छा निर्माण हो सकता है, डिग्री कॉलेज का निर्माण हो सकता है। साथ ही साथ में जो नौजवान साथी हमारे बहुत बड़े पैमाने में बेरोज़गार है, हमारे आजू बाजू में जो बड़ी कंपनीज है, H P C L, B P C L, R C F, Tata, Indian Oil, B R C, इनमें कॉन्ट्रैक्ट के स्वरूप में ही सही, लेकिन इनको कहीं ना कहीं रोज़गार मिल सकता है। रोज़गार यदि मिलता है तो यही नौजवान साथी नशे से दूर हो गए और नशे से दूर हो गए तो निश्चित रूप से समाज में एक अच्छा परिवर्तन आएगा, कानून व्यवस्था यहाँ पे नहीं बिगड़ेगी। इसलिए लोकल यदि उम्मीदवार दिया जाता है तो निश्चित रूप से इस वासीनाका का भविष्य बदलने का काम रूप यहाँ पे हो सकता है।
अच्छा, मौजूदा जो विधायक है राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की तरफ से, तो सीधी सी बात है कि जब सीटिंग आपका है तो सीटिंग भी राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी लेगी, लेकिन कई पार्टी के और भी मित्र पक्ष है जो तैयारी में लगे, उनके लिए क्या कहेंगे?
देखो, ये जमहूरियत है, लोकशाही है, डेमोक्रेसी है, इसमें हर किसी को अधिकार है इलेक्शन लड़ने का, चुनाव में खड़े होने का। इसलिए बाकी पार्टियों के बीच नीतियों पे मुझे बात करना मुझे लगता है उचित नहीं रहेगा। लेकिन निश्चित रूप से हम लोग राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी शरद चंद्र पवार साहब के पार्टी से ताकत से लड़ेंगे, ताकत से लड़ेंगे भी, जीतेंगे भी और महाविकास आघाड़ी को यहाँ से मजबूत करके उद्धव ठाकरे साहब कैसे सीएम बनते, उसमें सबसे बड़ा योगदान अगर किसी का रहेगा तो अनुशक्ति नगर विधानसभा का रहेगा, ये मैं आप लोग को निश्चित रूप से बता सकता हूँ।
जी हाँ, Mumbai में चुनावी बिगुल बज चुका है। महाराष्ट्र में अभी जल्द विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं, लेकिन अणुशक्ति नगर विधानसभा को लेकर काफ़ी घमासान मचा हुआ है। लेकिन इस वक्त अणुशक्ति नगर विधानसभा में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के मौजूदा विधायक थे, जो अभी इस वक्त कुछ जेल में थे, कई घटनाएं घटी है। लेकिन अब चुनाव में देखा जाएगा कि, कि Nilesh Bhosale जी को क्या शरद पवार जी विश्वास जताते हैं, उनको टिकट देते हैं या मित्र पक्ष को ये टिकट जाता है। इससे चर्चा करेंगे, फिर लोगों से और जानने की कोशिश करेंगे कि क्या किन किन कौन कौन से लोग ऐसे इच्छुक है। लेकिन Nilesh Bhosale जी ने अपना कमर कस लिया है, उन्होंने तैयारी शुरू कर दी है और विधानसभा अणुशक्ति नगर विधानसभा को लेकर काफ़ी वो इच्छुक हैं और काफ़ी कार्यकर्ताओं ने भी Nilesh Bhosale जी को लेकर पार्टी से मांग किया है कि Nilesh Bhosale जी को ही अणुशक्ति नगर विधानसभा से टिकट देना चाहिए। कैमरामैन प्रवीण के साथ Raj Pandey, CEN news, Mumbai.
निश्चित रूप से इस विभाग के लोग शरद पवार साहब के विचारों के साथ और उनके काम करने की शैली के साथ में, इसलिए हमको इस बार भी विश्वास है कि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के साथ में अनुशक्ति नगर विभाग की जनता खड़े रहने की काम का खड़े रहने का काम करेगी और अनुशक्ति नगर में राष्ट्रवादी कांग्रेस कहीं ना कहीं विकास की गंगा बहाने का काम भी करेगी।
CEN NEWS, देश प्रदेश की ताजा तरीन खबरों के लिए CEN NEWS को सब्सक्राइब करें और रहें पल पल की खबर से हर पल बाखबर।